जब हमारा देश आज़ाद हुआ था 15 अगस्त 1947 को, तो 500 से ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स को ये चॉइस दी गई थी कि या तो वो इंडिया के साथ जा सकते हैं, या वो Pakistan के साथ जा सकते हैं, या फिर वो इंडिपेंडेंट भी रह सकते हैं। अंडर द लीडरशिप ऑफ लौह पुरुष Sardar Vallabhbhai Patel, हम लोगों ने बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स को अपने देश में मिला लिया, कुछ Pakistan के साथ चले गए। तो आज हम बात करेंगे Pakistan के absurd claims की, जो उसने Jammu and Kashmir पे, Ladakh पे, सर क्रीक रीजन जो कि Gujarat के कच्छ रीजन और Sindh रीजन Pakistan का जो है उसको सेपरेट करता है, और Gujarat का Junagadh को क्यों अपने नए मैप में क्लेम कर दिया है। इस पे हंसी भी आती है और Pakistan की हरकतों का पता भी चलता है कि Pakistan अपने नेबर्स से कैसे रिश्ते रखना चाहता है। तो Pakistan ने ये सारे रीजंस को क्यों क्लेम किया है, आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे और ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ये सर क्रीक विवाद क्या है, What is Sir Creek Dispute. Pakistan का ये Junagadh का क्लेम टोटली इलीगल है, आज के इस वीडियो में हम लोग ये भी देखेंगे। और Pakistan ऐसे क्लेम समय समय पे करता रहता है और Pakistan Jammu and Kashmir का पूरा रीजन क्लेम कर रहा है, तो इसके पीछे की कहानी आज हम लोग समझेंगे। तो Pakistan ने 4 अगस्त 2020 को नया मैप जारी कर दिया, 4 अगस्त 2020 को, जिसमें उसने Jammu and Kashmir, Gujarat का Junagadh रीजन और ये सर क्रीक वाला रीजन जो कि Sindh और कच्छ को सेपरेट करता है, Sindh और कच्छ को जो सेपरेट करता है उसको भी क्लेम कर दिया है। ये Pakistan की हरकत ऐसी क्यों कर रहा है? या तो वो चाइना के प्रेशर में है, जैसे नेपाल ने लिपुलेख और काला पानी रीजन को अपने मैप में शामिल कर दिया था। और 5 अगस्त 2020 को फर्स्ट एनिवर्सरी भी है, जो हमने Article 370 कश्मीर से, Jammu and Kashmir से हटाया है, उसके एक साल भी पूरे हो गए हैं। और 370 हटाने के बौखलाहट में Pakistan ऐसा कर रहा है। उसको ये नहीं भूलना चाहिए कि Jammu and Kashmir, Ladakh ये इंडिया का इंटरनल मैटर है। और Pakistan की तरफ से ये कार्टोग्राफिक जो मैप में ये अग्रेशन Pakistan दिखा रहा है, ये Pakistan को काफ़ी भारी पड़ सकता है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने पहले ही इस claims को absurd बता दिया है और इसमें कोई इंटरनेशनल लॉ Pakistan को इस क्लेम को, Pakistan के इस क्लेम को समर्थन नहीं देता है। किसी भी इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से, कोई भी हिस्टोरिकल फैक्ट के हिसाब से ये claims Pakistan की सही नहीं है और इलीगल claims Pakistan करता आ रहा है। ठीक है, Pakistan अपने डोमेस्टिक प्रेशर से ध्यान हटाने के लिए, वहाँ पे इकोनॉमिक हालत इतनी ख़राब है और Pakistan चाइना के प्रेशर से भी ऐसा कर सकता है। तो पहले हम लोग समझेंगे Junagadh पे Pakistan क्यों क्लेम कर रहा है। तो जब देश आज़ाद हुआ था, 500 से ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स के पास ये चॉइस थी, या तो वो इंडिया के साथ जाएं या जो न्यूली क्रिएटेड Pakistan है उसके साथ जाएं, या तो वो इंडिपेंडेंट रहें। तो हमने आयरन मैन जो लौह पुरुष थे हमारे Sardar Vallabhbhai Patel, उन्होंने भारत के इंटीग्रेशन के लिए बहुत काम किया और ज़्यादा से ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स को इंडिया के साथ रखने में वो कामयाब हुए। ठीक है, लेकिन Junagadh ऐसा राज्य था, Junagadh जो Gujarat के काठियावाड़ रीजन में पड़ता है, Junagadh आप ये मैप में देखो, यहाँ के रूलर जो थे मुस्लिम थे,
मोहम्मद महाबत खान जी।
ये मुस्लिम रूलर थे, यहाँ की 80% से ज़्यादा आबादी हिंदू थी। तो Pakistan के साथ ये जो मोहम्मद खान जी थे वो उसने Pakistan के साथ एक्सेशन सीड कर दिया ये Junagadh के रीजन को। लेकिन Sardar Patel की सूझबूझ से हमने 20 फरवरी 1948 को प्लेबिसाइट कराया, जनमत संग्रह कराया यहाँ पे Junagadh में। और जितने भी वोटिंग हुए, जनमत संग्रह में क्या होता है, लोग किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, नेशनल इंपॉर्टेंस के टॉपिक पे वोट देते हैं। तो वोट किए लोग, इसमें से एक लाख नब्बे हजार आठ सौ सत्तर वोट में से सिर्फ इक्यानवे लोगों ने ही Pakistan के साथ जाने के लिए वोट किया। Pakistan को फिर से बुरी हार का सामना करना पड़ा। तो एक लाख नब्बे हजार के करीब लोगों में से सिर्फ इक्यानवे लोग Pakistan के साथ जाने के लिए वोट किए और जो आसपास के स्टेट्स में वोट हुए उसमें तीस हजार में से ज्यादा वोट में से सिर्फ उनचालीस वोट Pakistan के फेवर में हो। जैसे ही प्लेबिसाइट हुआ, Junagadh इंडिया के साथ आ गया, Junagadh के रूलर्स को भागना पड़ा। ठीक है, तो ये जो इंटीग्रेशन का काम किया, इसके लिए हमें Sardar Patel को सल्यूट करना चाहिए। उनके ही विजन के हिसाब से इंडिया आज एक इतना इंटीग्रेटेड इंडिया बन पाया है। ठीक है, तो Pakistan इसको इसलिए क्लेम करता है कि यहाँ के रूलर सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को उस उन्होंने वहां पे Pakistan के साथ जाने का एक्सेशन साइन किया था। तो ये टोटली absurd क्लेम है। यहाँ पे रेफरेंडम और प्लेबिसाइट भी हो चुका है कि इंडिया के साथ ये Junagadh है। तो इसका कोई इलॉजिकल क्लेम्स है, इसको इंटरटेन भी नहीं करना चाहिए। लेकिन इससे Pakistan की नीयत का पता चलता है कि वो अपने नेबर्स के साथ हमेशा लड़ना चाहता है, उनके साथ अच्छे संबंध नहीं रखना चाहता है। चाइना की कॉलोनी नाम भर रह गया है Pakistan, चाइना के इन्वेस्टमेंट लगे हुए हैं, चाइना के इशारों पर Pakistan में सब कुछ होता है। अब आते हैं कि Sir Creek Dispute क्या है। What is Sir Creek dispute? तो सर क्रीक एक narrow inlet of water body है छियानवे किलोमीटर का, जो Gujarat के कच्छ रीजन और Pakistan के Sindh रीजन को सेपरेट करता है। ठीक है, तो इस पे क्या क्लेम है? ये जो ग्रीन लाइन आप देख रहे हो, ये वाला, ये Pakistan क्लेम करता है। ये Pakistan यहां तक अपने रीजन क्लेम करता है, अपने सर क्रीक का ये रीजन Pakistan क्लेम करता है। ये जो मिडिल लाइन है, ये जो रेड लाइन आप देख रहे हो, ये इंडिया का क्लेम है। और इंडिया का क्लेम ये इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से सही भी है, क्योंकि यहां पे थैल्विक प्रिंसिपल अप्लाई होता है। थैल्विक प्रिंसिपल के अनुसार क्या होता है? थैल्विक प्रिंसिपल के अनुसार अगर दो देशों को एक रनिंग वाटर बॉडी सेपरेट करती है तो दोनों देशों का बॉर्डर वहां पे होगा जहां पे उस वाटर बॉडी का डीपेस्ट पॉइंट होगा। तो सर क्रीक का डीपेस्ट पॉइंट ये बीच में आएगा, इसीलिए इंडिया का क्लेम सही है। और Pakistan ये पूरा यहां तक क्लेम करता है। Pakistan हालांकि कुछ भी क्लेम कर सकता है, लेकिन इंडिया का क्लेम ये इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से सही है। और सर क्रीक एक इंग्लिश रिप्रेजेंटेटिव के नाम पर रखा गया है। और सर क्रीक का इंपॉर्टेंस इसलिए भी है कि ये one of the largest fisheries ground है, यहाँ पे फिशरीज अबंडेंट अमाउंट में मिलती है। और यहाँ से कंट्रीज की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो कि यूएन क्लॉज के अनुसार, United Convention laws of seas के अनुसार डिफाइन होती है, वो भी इस रीजन से डिफाइन हो सकती है। उसमें अगर इंडिया का क्लेम यहाँ तक है तो यहाँ के हिसाब से एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन डिसाइड होगा। अगर आपने यूएन क्लॉज वाला साउथ चाइना सी वाला वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में है, ऊपर क्लिक करके देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो ये था सर क्रीक विवाद। अब आते हैं कि Pakistan ने फिर से वही गलती की, Pakistan ने Jammu and Kashmir पूरा क्लेम कर दिया। लास्ट ईयर हमने अक्टूबर में ये यूनियन टेरिटरी ऑफ Ladakh और Jammu and Kashmir union territory दोनों का फॉर्मलाइजेशन कर दिया था, नवंबर में मैप जारी कर दिया था। ये यूनियन टेरिटरी ऑफ Ladakh का मैप है, ये union territory of Jammu and Kashmir का मैप है। हालांकि इसका कुछ हिस्सा Pakistan ने इलीगली कब्जा करके रखा है, ये उसको आज़ाद कश्मीर बोलता है, ये गिलगिट बाल्टिस्तान बोलता है। तो ये Pakistan का इलीगल कब्जा है इस पे, ठीक है, ये इलीगल कब्जा है Pakistan का। अक्साई चीन में चाइना का इलीगल कब्जा है, ठीक है। तो ये इंडिया ने Article 370 हटाने के बाद एक न्यू मैप ड्रॉ की थी, उससे Pakistan काफ़ी बौखला गया। हालांकि Pakistan को ये नहीं भूलना चाहिए कि इंडिया का इंटरनल मैटर है जे एंड के। Pakistan ये बार बार भूल जाता है और Pakistan ध्यान हटाने के लिए अपनी समस्याओं से बार बार इंडिया का राग अलापता, इंडिया के खिलाफ जहर उगलता है। अगर डिटेल POK वाला वीडियो चाहिए तो आई बटन में देखो, इसमें काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है POK क्या है, LAC क्या है, LOC क्या है। ऐसे क्लेम करके Pakistan बस अपने मजाक उड़ाता है और कोई भी इंटरनेशनल लॉ, कोई भी इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको सपोर्ट नहीं कर सकती है। और Pakistan इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी आइसोलेटेड होता जा रहा है इन्हीं हरकतों की वजह से। मैं होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड जय हिंद।